हेलो दोस्तों, तो काइट नियो का हमारा ये kotak neo का, सॉरी काइट नियो नहीं है, ये kotak neo है। तो ये हमारा तीसरा पार्ट है। इसमें हमने दो पार्ट में पहले इंस्टॉलेशन, लॉगिन, डेटा कैसे लेना है, इंस्ट्रूमेंट कैसे लेना है, ये सब कुछ हमने देख लिया है। फिर दूसरे सेकंड पार्ट में हमने देखा था कि वेब सॉकेट से डेटा कैसे लेना है, कोट मेथड से डेटा कैसे लेना है। और ये हमारा लास्ट पार्ट है, इसमें हम देखने वाले कि ऑर्डर कैसे हम प्लेस कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें लास्ट ऑर्डर प्लेस हुआ है 1:37 को, मतलब आज दिन में 1 बजेगा। तो अभी हम नया ऑर्डर डाल के देख लेते हैं। तो बिना समय गंवाए डायरेक्ट सीधा ही स्टार्ट कर लेते हैं कोड को। तो मैं ये पहले ये कैसे लॉगिन करना है ये सब मैंने दोनों वीडियो में बता रखा है। अगर आप सीधा ही यही वीडियो देख रहे हैं तो पहले वाले दो वीडियो देख लें, एटलीस्ट फर्स्ट वीडियो तो आपको देखना ही चाहिए। सेकंड आपको डेटा का रिक्वायरमेंट नहीं है तो चलेगा, लेकिन फर्स्ट तो आपको देखेंगे तभी आप लॉगिन और ये सब चीज़ें समझ पाएंगे। तो ये लॉगिन हो गया अपना। ये लॉगिन वाला पार्ट मैंने फर्स्ट वीडियो में समझा बता के रखा है। ये मैंने इस सेल को हाइड कर दिया। अभी हम सीधा प्लेस करेंगे ऑर्डर। तो ऑर्डर के लिए कोड रेडी है मेरे पास। मैं कोड कैसे आपको ये प्लेस करना है वो मैं दिखा देता हूँ। तो एक्सचेंज हमारा NSEF हो गया। प्रोडक्ट हमारा क्या है इसमें MIS है, NRML है या क्या है, वो सब हमें इसमें डिफाइन करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये डॉक्यूमेंटेशन ओपन कर लेता हूँ और ये यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ये लिंक भी मैं आपको दे दूँगा जिसे आप चेक कर सकें। तो ये देखिए प्रोडक्ट में क्या जाएगा, कहाँ पे क्या पास करना है, वो सब आपको दिखाएगा। प्रोडक्ट आपका NRML है, CNC, MIS, intraday CO। NRML आपका जाएगा FNO segment के लिए और CNC जाएगा आपका क्या इक्विटी के लिए। इंट्राडे मतलब वही इक्विटी के लिए जो इंट्राडे पोजीशन रहेगा वो, CO आपका कवर ऑर्डर, ब्रैकेट ऑर्डर जो जाता है उसके लिए जाएगा। ठीक है, तो ऑर्डर टाइप में आपका लिमिट है, मार्केट है, SL है। तो अभी हम एक ऑर्डर डाल के दें, NSE FO है प्रोडक्ट हमारा, इसमें हम NRML कर लेते हैं। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, सारा का सारा चीज़ यहाँ पे स्ट्रिंग में देना है। प्राइस जो कि फ्लोट में जाता है लेकिन यहाँ पे स्ट्रिंग में आपको देना है। तो अभी हमारा 0 है तो हम 0 कर देते हैं। ऑर्डर टाइप में हमारा क्या है आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑर्डर टाइप में हमारा क्या जाएगा तो वो भी यहाँ बताया हुआ होगा। Disclose quantity AMO, disclose exchange market production, product हमारा हो गया। ऑर्डर टाइप में हमारा मार्केट है।
MKT कर देंगे मार्केट का। क्वांटिटी भी ये देखिए आपको स्ट्रिंग में डालना है, तो हम यहाँ पे बैंक निफ्टी का एक ऑर्डर फायर करेंगे तो 15 डाल देते हैं। वैलिडिटी डेट, ट्रेडिंग सिंबल, अभी इसमें ट्रेडिंग सिंबल मैंने फर्स्ट वाले वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप डायनेमिकली फेच कर सकते हैं जब आप एल्गो बनाएंगे तब, लेकिन अभी मैं यहाँ का इसका और अपना काइट का और कोटक का दोनों का सेम है, तो मैं यहाँ से कॉपी कर ले रहा हूँ और यहाँ पे ट्रेडिंग सिंबल में ये पास कर दूँगा। तो मैं इसको यहाँ पे ले आता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको इजी रहे देखने में। और बाय सेल में बाय करना है कि सेल करना है, तो हम यहाँ पे बाय दे देते हैं। AMO है नो। तो अभी एक बार देख लेते हैं कि ये मार्केट kotak securities में तो ऑर्डर नहीं जाता है, I think इसमें जाए तो हम चेक कर लेते हैं। तो बाय में B और S देना है। तो ये देखिए एरर आपके सामने आ रहा है, तो आपके सामने सोल्व हो रहा है, तो आपको भी आइडिया आ जाएगा। ये हमारा ऑर्डर चला गया, इसमें ये ऑर्डर आईडी मिल गया। अभी देख लेते हैं क्या हुआ है इसका ऑर्डर का। यहाँ पे तो ओके दिखा रहा है, लेकिन ओके यहाँ पे आ गया। ये देखिए 5:51, अभी 17:51 का 15 रिजेक्ट हुआ है क्योंकि मार्केट बंद है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा ऑर्डर आ गया है। सेम आपका इक्विटी में आपको लगाना है तो SBIN में ले लेता हूँ। एक्सचेंज आपका NSE CM हो जाएगा, इधर प्रोडक्ट आपका हो जाएगा MIS या इंट्राडे। मार्केट क्वांटिटी आपका 15 चलेगा इसमें, वो कुछ नहीं, 1-2 कितना भी डाल सकते हैं आप। Script detail note SBIN I think EQ equity डालना पड़ेगा, देख लेते हैं। ओके, इक्विटी डाला तो ये ऑर्डर चला गया है। ये देखिए SBIN का MIS order आ गया है बाई और ये सब। तो ऐसे आप ऑर्डर डाल सकते हैं। अभी हम डालते हैं एक AM order, AMO को यस करेंगे। ये मॉडिफाई करके मैं दिखा रहा हूँ आपको। प्राइस में हम डाल देते हैं 550, 570 के आसपास कुछ प्राइस है। यहाँ पे हमें लिमिट करना पड़ेगा क्योंकि AMO market में हम नहीं डाल सकते। और टैग में भी आप डाल सकते हैं। टैग मतलब आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा ऑर्डर, जैसे आप मल्टीपल एल्गोज रन कर रहे हैं और बैंक निफ्टी का 3-4 एल्गो चल रहा है आपका, तो किस स्ट्रेटेजी से कौन सा ऑर्डर आया है उसके लिए आप यहाँ पे टैग दे सकते हैं। ठीक है, तो ये तो अपना हो गया ऑर्डर और टैग, ये मैंने बता दिया आपको बाय। और अभी ये क्वांटिटी 15 की जगह मैं 5 कर लेता हूँ ताकि एक बार अलग दिखे। और ये अभी इसमें हम क्या करते हैं कि लिमिट ऑर्डर और ये AM order डाल के देख लेते हैं। ठीक है, ये देखिए AMO में ओपन में आ गया एड ऑर्डर AMO 5 550 पे। अभी इसको मॉडिफाई कैसे करना है, तो मॉडिफाई करने के लिए सिंपल है, वो भी हम कर लेते हैं मॉडिफाई, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहे कि सभी होता है ऑर्डर मेथड कैसे यूज़ करना है, ठीक है ना। तो ये हम ले लेंगे क्वांटिटी, प्राइस हमारा 550 था, अभी मैं कर रहा हूँ 560, लेकिन आपको स्ट्रिंग में डालना है, ये ध्यान रखना। ऑर्डर आईडी में से यहाँ से ये ऑर्डर आईडी लाना पड़ेगा। ये ऑर्डर आईडी हम यहाँ पास OID में से ऑर्डर नंबर निकालेंगे तो भी वही होगा, लेकिन हम यहाँ पे पास कर दें। क्वांटिटी हमारा 5 था तो 5 ही रखते हैं, आप चाहें तो इसे भी मॉडिफाई कर सकते हैं। ट्रिगर प्राइस हमारा कुछ है नहीं, 0 है। वैलिडिटी डे है, AMO को हम यस करेंगे। ऑर्डर टाइप हमारा MIS है, चेक कर लेता हूँ। प्रोडक्ट हमारा MIS और ऑर्डर टाइप लिमिट है, ऑर्डर टाइप में लिमिट जाएगा, प्रोडक्ट इसमें डालने का ज़रूरत नहीं है, ओके। और MOID को प्रिंट करके चेक कर लेते हैं। Error invalid request, price 560, quantity 5, trigger price 0, day, order type limit AMO, बाकी सब कुछ तो ठीक है। इसको चेक कर लेते हैं क्या हुआ है एक्चुअली। प्राइस, क्वांटिटी, ये सब कुछ हमने डाला है। एक मिनट में चेक कर लेता हूँ फ्रेंड। ये ट्रिगर प्राइस हमने नन दे दिया था, सिर्फ ब्लैंक स्ट्रिंग, इसके लिए ऑर्डर नहीं जा रहा था, तो यहाँ पे मैंने अभी 0 कर दिया है। तो आप देख सकते हैं ये ऑर्डर मॉडिफाई हो गया, 560 हो गया है। ये आप चेक कर सकते हैं प्राइस, ये 560। अभी इसको मैं मॉडिफाई करके 570 कर देता हूँ आपके सामने, 570। ये आप देख सकते हैं ऑर्डर मॉडिफाई होकर 570 हो गया है, ठीक है फ्रेंड। तो ऐसे आप मॉडिफाई कर सकते हैं। अभी इसको आपको मार्केट में मॉडिफाई करना है, ऑर्डर टाइप आप मार्केट कर देंगे, प्राइस में 0 0 कर देंगे तो आपका ऑर्डर, ये इसका एक ये है कि ये फॉर्मेट का आपको दें। यहाँ पे आप इसको अगर इंटीजर में दे देंगे ऑर्डर आईडी तो भी ऑर्डर नहीं जाएगा, ये क्वांटिटी इंटीजर में दे देंगे तो भी नहीं जाएगा, यहाँ पे हमने ब्लैंक स्ट्रिंग दिया तो भी नहीं गया। तो ये सब चीज़ों का आपको इसमें खास विशेष रूप से ध्यान रखना है, बाकी आपका ऑर्डर चला जाएगा। ये हो गया। अभी हम चेक कर लेते हैं ऑर्डर हिस्ट्री इसमें, ठीक है friends. Client dot order report में आप करेंगे तो इसमें आपका पूरा का पूरा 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 ऑर्डर बुक मिल जाएगा आपको, ठीक है। और ये कहाँ से ऑर्डर आया, क्या हुआ, टोटल डिटेल आपको मिल जाएगा इसमें। फिर वही मेथड है अपना, फॉर लूप लगा के ODR में से डेटा हम निकालेंगे, फिर डेटा में से फॉर लूप लगाएंगे तो ये सारा का सारा जो भी आपको एक्सट्रैक्ट करना है वो आप निकाल सकते हैं। ये तो हो गया पूरा ऑर्डर बुक निकालने के लिए। और अभी आपको चाहिए पर्टिकुलर किसी ऑर्डर का ऑर्डर हिस्ट्री निकालना है, सिंगल ऑर्डर का, तो उसके लिए आपको कॉल करना है ऑर्डर हिस्ट्री को, और यहाँ पे हम कॉल कर रहे हैं ऑर्डर रिपोर्ट को, ठीक है। तो हम इस ऑर्डर का क्या हुआ है वो देख लेते हैं। हाँ, और मॉडिफाई करने पे ऑर्डर आईडी नहीं बदलता, ये आपको ध्यान रखना है। मॉडिफाई करेंगे तभी ऑर्डर आईडी वही रहेगा। तो यहाँ पे मैं ये ऑर्डर आईडी दे देता हूँ और ओडी को प्रिंट कर लेते हैं। तो ये देखिए एडमिन, ये ऑर्डर सोर्स कहाँ से आ रहा है, ट्रेड API से ये ऑर्डर जा रहा है। इसका प्राइस 570 है, SBIN में ऑर्डर लगा हुआ है, इसका स्टेटस क्या है, पेंडिंग है कि ओपन है, ये सब आपको दिखेगा। तो इसमें जैसे मैं यहाँ से अभी ओडी में से डेटा निकालूं, डेटा में से और डेटा एक बार निकालना पड़ेगा। अभी आया, अभी इसका ज़ीरो में करूँगा क्योंकि लिस्ट आया है। अभी इसमें इसका मैं स्टेटस अगर चेक करूं, अच्छा स्टेटस इसमें नहीं है, एक सेकंड इसमें क्या है तो वो चेक कर। ये देखिए रिजेक्शन रीजन, रिजेक्ट हुआ है तो क्यों है। ऑर्डर नंबर आपको चाहिए तो आप निकाल सकते हैं। ऑर्डर स्टेटस, अच्छा ऑर्डर ST है, स्टेटस Zerodha में है। Modify after market order request received, ये आप अगर मॉडिफाई किया इसके लिए, बाकी आता सिर्फ after market order request received. अभी आ रहा है modify order, modify after market, क्योंकि हमने इसे मॉडिफाई कर लिया है। ऐसे आप स्टेटस चेक करके इस ऑर्डर के साथ क्या करना है, कैंसिल करना है या जो भी आप करना है कर सकते हैं। अभी हम देख लेते हैं इसको कैंसिल करके, यहाँ तक आपने देख लिया। तो चलिए नंबर में अपन दे देंगे ये वाला ऑर्डर आईडी, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं ये ऑर्डर हमारे पास पेंडिंग है, अभी इसको हम कैंसिल कर रहे हैं। Cancel order response bad input. अच्छा इसमें क्या हुआ है, प्रोडक्ट हम, जबकि हम ऑर्डर हिस्ट्री दे रहे हैं इसको।
AMO में हम यस करेंगे और ये हमारा यहाँ देना था लेकिन मैंने वहाँ दे दिया गलती से, इसके लिए कोई नहीं। ये आप चेक कर सकते हैं, ये हमारा ऑर्डर कैंसिल हो गया है अभी, ये देख लीजिए आप। ठीक है फ्रेंड्स, ऑर्डर कैंसिल हो गया है हमारा। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लेके कोई query है आपको kotak neo से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कंटेंट अच्छा लगे तो आप <coughs> चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फ्रेंड्स, thank you.